तो चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्या कहता है second question? Second question basically है एक प्रॉब्लम, और वो काफ़ी इजी प्रॉब्लम है। किस तरीके से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन कहता है compute the heat generated while transferring nine thousand, uh, sorry, 96,000 coulomb of charge in 1 hour through a potential difference of 50 volt. अभी ये coulomb चीज आ गई तो आपके, अ, पसीने छूटने नहीं चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि coulomb पर सेकंड ही होता है एम्पियर, और आपको पता है कि एक coulomb की वैल्यू एक coulomb के थैले में होते हैं टू पॉइंट, अ, टू पॉइंट, नहीं, six point two five into ten power of eighteen electrons, सवा छः into ten power of eighteen electrons एक coulomb में रहते हैं। यहाँ तो 96,000 coulomb है, तो इंटू मल्टीप्लाई करोगे तो उतने इलेक्ट्रॉन पास हो रहे हैं एक घंटे के अंदर थ्रू अ पोटेंशियल डिफरेंस। और उनको पास करवाने के लिए मेहनत कौन कर रहा है? पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 50 वोल्ट्स, 50 वोल्ट की मदद से nine thousand, sorry, 96,000 coulomb of charge in 1 hour through a potential difference. तो हमें हीट कितनी जनरेट होगी इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स जब एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो, तो हमें पता है कि हीट के लिए फॉर्मूला है आई स्क्वायर आर टी। और एक चीज एडिशनल मैंने आपको बताई थी कि जब भी आप पावर के फॉर्मूला में मल्टीप्लाई टी कर देते हो, पावर के फॉर्मूला में टाइम को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको हीट मिल जाएगी। तो हीट के कितने फॉर्मूलाज हो सकते हैं? आई स्क्वायर आर टी, दूसरा हो जाएगा V square T upon R, और तीसरा हो जाएगा वी आई टी। तो ये तीनों ही फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं। हमारे पास अवेलेबिलिटी के हिसाब से डेटा क्या अवेलेबल है उसी हिसाब से हम फॉर्मूला चूज करेंगे। यहाँ पे 96,000 coulomb है और टाइम भी दिया गया है, और हमें पता है कि coulomb पर time is equal to ampere, और वोल्ट भी दिया गया है। हमारे पास वोल्ट है, करंट भी हम बना सकते हैं coulomb अपॉन टाइम करके, और टाइम भी हमारे पास है। तो P is equal to V I है, तो हीट के लिए H is equal to V I T हो जाएगा, विटामिन H हो जाएगा। तो H is equal to V I T हम यूज कर सकते हैं और उसी से पूरा हीट कितना जनरेट होगा उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। मान लीजिए कि ये रेजिस्टेंस है, यहाँ से लेके यहाँ तक उसको लेके जाना है, तो क्या फॉर्मूला यूज करेंगे? हियर गिवन डेटा है Q is equal to 96,000 coulomb, 96,000 coulomb हमारे पास एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहे हैं। कितने टाइम में? T is equal to 1 hour, एक घंटे में। अभी यहाँ पे पता है coulomb पर सेकंड चाहिए, तो ये जो एक घंटे का वक्त है उसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा सेकंड में। एक घंटे में होते हैं 60 मिनट, एक मिनट में होते हैं 60 सेकंड, तो एक घंटे में 60 इंटू सिक्सटी, 3600 सेकेंड्स होंगे। तो डायरेक्टली ही इसको 1 into sixty into sixty, so 3600 seconds in 1 hour. Voltage हमारे पास है 50 वोल्ट्स। हीट जनरेटेड का हमने बोला कि जो अवेलेबिलिटी है उसके हिसाब से V है, Q upon T I है और टी अपॉन अपने पास है, तो ये H is equal to V I T वाला फॉर्मूला यूज करना ज़्यादा अच्छा होगा। तो H is equal to V I T हमने यूज कर लिया। H V I की जगह पे हम डाल देंगे Q upon T, क्योंकि इसी को बोलते हैं एम्पियर, तो I की जगह पे हमने Q upon T और T को एज इट इज हमने रख दिया। यहाँ पे T न्यूमरेटर में भी है और यहाँ पे T डिनोमिनेटर में भी है, तो दोनों चीजें हो जाएगी कैंसिल। तो फाइनली हमारे पास बचेगा H is equal to V into Q। V हमारे पास है 50 वोल्ट, जबकि Q हमारे पास है 9600 कूलम्स। अभी इनको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करो तो आपका आंसर आ जाएगा 48 lakhs joule. Voltage into coulomb is equal to joule. ये एनर्जी का फॉर्म है हीट, इसीलिए जूल लगेगा। वाट कब लगेगा? जब पर सेकेंड होगा। इन चीजों में कंफ्यूज नहीं होना है। अभी 48 था लैक्स बहुत बड़ी फिगर हो जाती है, तो आप इसको, अ, 4.8 1 2 3 4 5 6, तो 4.8 point eight into ten power of six joules ऐसे भी लिख सकते हो। आपको ना पता हो तो मैं बता दूं, 10 पावर ऑफ 3 होता है kilo joule, 10 power of 6 होता है मेगा जूल, और 10 पावर ऑफ 9 होता है गीगा जूल आई थिंक। तो यहाँ पे, अ, 10 पावर ऑफ 6 है, तो इसकी जगह पे आप कैपिटल एम लिख सकते हैं। सो ये हो जाएगा 4.8 मेगा जूल हीट प्रोड्यूस होगी जब छन-, छियानवे हजार coulomb 50 वोल्ट की ताकत पे एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे। तो इसी के साथ हमारा सेकंड बुलेट भी होती है क्लियर। अभी हम जाएंगे थर्ड बुलेट के लिए। थर्ड बुलेट भी है काफ़ी इजी।